हाय गाइस, आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं Cyber Fraud यानी कि ऑनलाइन स्कैम्स के ऊपर कि अगर आपके साथ Online fraud या फिर साइबर स्कैम होता है तो आप लोग क्या कर सकते हो। हालांकि इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के अपने चैनल पर डाली हुई है, यहाँ पे मैंने बताया है कि अगर आपके साथ Cyber Fraud या ऑनलाइन स्कैम होता है तो आपको क्या करना है, कंप्लेंट को कहाँ पर रजिस्टर करवाना है, किस तरीके से रजिस्टर करवाना है, इसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना के अपने चैनल पर डाली हुई है। उसके बाद ये भी बताया हुआ कि आप लोगों को पैसा किस तरीके से आपको वापस मिलेगा। बट स्टिल लोगों के यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे कि हमारे साथ अगर fraud होता है तो क्या हमें पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा, इसके अलावा क्या पुलिस घर पे आएगी, उसके अलावा हमें कोर्ट केस करना पड़ेगा, या फिर जो हमने account use किया था Cyber Fraud के टाइम उस account को हमें यूज़ करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, और इसके अलावा भी कुछ और question है। तो मुझे लगा क्यों ना इसके ऊपर भी एक वीडियो बनानी चाहिए, because ये question काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये question आप लोगों के माइंड में भी आते होंगे अगर आपके साथ Cyber Fraud या ऑनलाइन स्कैम हुआ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, इस वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड के साथ, because ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है उन लोगों के लिए अगर आपके साथ Cyber Fraud हो चुका है, या फिर उन लोगों के लिए भी अगर नहीं हुआ है तो भी आप फॉरवर्ड कर सकते हो, because awareness काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपके साथ Cyber Fraud या ऑनलाइन स्कैम हो चुका है तो उसके बाद आप लोगों के माइंड में बहुत सारे question निकल के आ रहे होंगे। ऐसे ही कुछ question मैंने पिक किए हैं अपने कमेंट बॉक्स से, because वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग कुछ question पूछते रहते हैं और हर question का रिप्लाई कर पाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं रहता है। तो सबसे पहले यहाँ पे question आता है, कंप्लेंट करने के कितने दिन बाद आपको आपका पैसा वापस मिल जाएगा। अब ये मिथ मुझे नहीं पता कहाँ से लोगों के माइंड में लगी है कि कंप्लेंट करने के तुरंत बाद उनका पैसा मिल जाएगा, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जब आप एक कंप्लेंट करवाते हो, एक एफआईआर करवाते हो, तो उसके ऊपर कंप्लेंट पूरी वर्क करते हैं। अब उसके बाद मे भी हो सकता है उसका account फ्रीज किया जाए। फ्रीज करने के बाद उसे जो साइबर सेल वाले हैं या फिर बैंक है उस कस्टमर को वापस बुलाएगी, अपने बैंक में पूछेगी कि ये पैसा किस वजह से लिया गया है, और इस सभी प्रोसेस में काफ़ी लॉन्ग टाइम लग जाता है। तो इसलिए अभी तक इसमें डेट नोटिफाई नहीं की गई है कितने टाइम तक आपका पैसा वापस मिलेगा। हाँ, जब आप कंप्लेन करवाते हो उसके बाद उसका account फ्रीज होता है, उसके बाद उसे एक लेटर जाती है उसके घर पे कि हाँ आपको इतनी तारीख को बैंक में आना है और ये बताना है कि आपने किस लिए ट्रांजेक्शन करवाई है। अगर वो नहीं आता उसके बाद फिर अलग प्रोसेस होता है, उसके बाद आपका जो पैसा वापस मिलता है। बट इसमें डेज डिफाइन नहीं होते, because हो सकता है कि उसने फर्स्ट टाइम इग्नोर किया तो बैंक उसे सेकंड लेटर भेजेगी, थर्ड लेटर भेजेगी, उसमें एक दिन लग रहा है, एक वीक लग रहा है या फिर एक महीना लग रहा है, तो फिर उसमें टाइम नहीं बताया गया। अब जो सेकंड question बहुत से लोगों का आता है कि कंप्लेन करवाने के बाद क्या पुलिस की विजिट होती है हमारे घर पे, जो कि हम कंप्लेन करवाते हैं एमएचए यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की website national cyber crime reporting portal पर। तो देखो, कंप्लेंट करवाने के बाद अभी तक तो कोई ऐसा केस नहीं देखा है जहाँ पे पुलिस की विजिट हो घर पर, बट ऐसा भी मत सोचना कि आप लोग किसी के खिलाफ गलत कंप्लेंट करवा दोगे तो भी आप बच जाओगे।
अगर आप किसी के खिलाफ गलत कंप्लेंट करवाते हो, because ministry of home affairs की वेबसाइट इतनी ज़्यादा सेंसिटिव है, वहाँ पे जितनी भी कंप्लेंट जाती है हर कंप्लेंट को बहुत ही बारीकी से चेक किया जाता है। वहाँ पे आपके आईपी एड्रेस से वो दो मिनट में पता लगा लेंगे कि जिसने कंप्लेंट की है वो कहाँ पे रहता है, किस गली में रहता है, उसका लैंटिट्यूड और लॉटिट्यूड क्या है। तो गलती मत करना, अगर आपके साथ कोई स्कैम या फिर fraud होता है या फिर जेन्युइन चीज़ है तो ही कंप्लेंट कराओ, और कंप्लेंट आप करवाते हो तो वहाँ पे हंड्रेड परसेंट एक्शन लिया जाता है। अब इसमें पुलिस बहुत केसेस में नहीं आती, अगर आपकी कंप्लेंट जेन्युइन है तो मोस्टली ध्यान देते हैं आपकी कंप्लेंट पर वर्क करने के लिए, बट इन केस अगर आप कुछ गलत चीज़ करते हो तो फिर वहाँ पे विजिट हो सकती है। अब जो एक और question निकल के आता है बहुत से लोगों का कि कंप्लेन करवाने के लिए क्या हमें पुलिस स्टेशन या फिर cyber थाने जाना ज़रूरी होता है। अगर हमने कंप्लेन करवा दी है एम एच यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की website national cyber crime reporting portal पर भी अगर हमने कंप्लेंट करवाई है तो भी क्या हमें पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा। तो इसका देखो दो सिनेरियो होते हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। अगर आपकी कंप्लेंट कुछ इस तरीके की अमाउंट छोटी है और आपने यूपीआई ट्रांजेक्शन किया है तो फिर तो आप मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की वेबसाइट पर कंप्लेंट करवाओ, वो सबसे बेस्ट मेथड होता है। वहाँ पे जो कंप्लेंट होती है वो सीधा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से चेक की जाती है और उनके पास बहुत ज़्यादा राइट्स होते हैं वो आपके कंप्लेंट पर वर्क करने के लिए। अब दूसरा क्या होता है कंसर्न कि अगर आपने किसी को बैंक टू बैंक ट्रांसफ़र किया है, अगर आपके पास उसका आईएफएससी नंबर है, बैंक अकाउंट नंबर है, तो उस केस में आप लोग पुलिस स्टेशन जा सकते हो, because वहाँ पे जो पुलिस रहेगी बैंक अकाउंट देख के सामने वाले बैंक को समन भेज देती है कि इस अकाउंट को फ्रीज किया जाए और वहाँ पे जो कंप्लेन होता है वो काफ़ी फास्ट प्रोसेस किया जाता है। तो उस केस में आप लोग विजिट कर सकते हो। अब यहाँ पे एक चीज़ और जान सकते हो आप लोग कि अगर आपकी अमाउंट छोटी है तो फिर आप लोग मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की वेबसाइट पर कंप्लेंट करवाओ। अगर आप वहाँ से सेटिस्फाइड नहीं हो तो आप पुलिस स्टेशन भी जा सकते हो, वहाँ से भी आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब नेक्स्ट जो question आता है लोगों का कि अगर हमारे साथ बैंक में fraud हुआ है तो क्या हम उस अकाउंट को यूज़ कर सकते हैं या फिर नहीं करना चाहिए। तो अगर आपके साथ कोई fraud हुआ है तो उसमें आप लोग दो चीज़ें देख सकते हो कि अगर आपने पैसा खुद ट्रांसफ़र किया है, सपोज आपने यूपीआई से ट्रांसफ़र किया है या फिर किसी और एप्लीकेशन से, सपोज बैंक की एप्लीकेशन से, नेट बैंकिंग से आपने खुद ट्रांसफ़र किया है, तो फिर तो आप उस अकाउंट को यूज़ कर सकते हो, because वहाँ पे थर्ड पार्टी किसी की इन्वॉल्वमेंट नहीं, आपका अकाउंट सिक्योर है। और दूसरी बात ये रहती है कि अगर आपके अकाउंट में किसी ने छेड़छाड़ की, सपोज आपका किसी ने पासवर्ड हैक कर लिया है या फिर आपके फ़ोन में कोई ऐसी एप्लीकेशन डाल दी है जिससे लगता है कि आपका मोबाइल हैक हो चुका है, आपका सिस्टम हैक हो चुका है, तो फिर आप उस अकाउंट को यूज़ मत करो, because may be हो सकता है उस अकाउंट के काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उस हैकर के पास हो और उस अकाउंट को आगे भी यूज़ करें। सपोज मान लो कि आज आपके साथ एक लाख का स्कैम हुआ है, आपने फिर से उसमें पैसा रिफिल करवाया और मे बी कुछ दिन बाद उसके पास ऑलरेडी आपकी लॉगिन डिटेल है और वो फिर उस पैसे को यूज़ करे। तो फिर यही चीज़ होती है, अगर आपने खुद ट्रांसफ़र किया है तो फिर तो आप यूज़ कर सकते हो, because वहाँ पे थर्ड पार्टी की इन्वॉल्वमेंट नहीं, वहाँ पे गलती आपकी खुद की है, तो फिर आप उस अकाउंट को यूज़ कर सकते हो। बट अगर किसी ने उसमें छेड़छाड़ की, किसी हैकर ने किया है, आपका फ़ोन हैक हुआ या फिर किसी हैकिंग के तरीके से आपका जो अकाउंट यूज़ किया गया और पैसे को ट्रांसफ़र किया गया है, उस तरीके का स्कैम है, तो फिर आप उस अकाउंट को यूज़ मत करो। अब यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ और ध्यान में देनी है, मान लो आपके साथ कोई fraud होता है सौ रुपये का, दो सौ रुपये, पाँच सौ, हज़ार, तो उस केस में क्या होता है कि आप उसको पैसा ट्रांसफ़र करते हो, बाद में पता लगता है वो स्कैमर है, fraud है।
तो उस केस में आप लोग कंप्लेंट नहीं करवाते हो बैंक में कि जाके कि हमने यार साथ ऐसा fraud हुआ या फिर पुलिस में कोई कंप्लेंट नहीं करवाते हो, बिकॉज आप लोग सोचते हो सौ दो सौ की अमाउंट है जाने दो। तो ठीक है, उस केस में आप लोग अकाउंट को इस्तेमाल कर सकते हो बिकॉज वहाँ पे आपकी गलती की वजह से आपने पैसा ट्रांसफ़र किया तो कोई भी दिक्कत नहीं है। बट इनके साथ अगर आपकी जो अमाउंट है वो बड़ी है, सपोज दस हज़ार है, पचास हज़ार, एक लाख या पाँच लाख, तो उस केस में आप जाके कंप्लेंट करवाते हो वहाँ पे। अगर वो जो पैसा फ्रीज होता है शेडो अमाउंट के अंदर, तो शेडो अमाउंट में क्या होता है, जो फ्रॉस्टर का अकाउंट होता है वो भी सीज होता है, फ्रीज होता है, और जो आपका अकाउंट होता है वो भी फ्रीज होता है। जो अमाउंट होती है वो दोनों के बीच में होती है। वो फाइनल डिसीजन आता है कि पैसा किस लिए लिया गया था, किस तरीके से लिया गया था, या सच में fraud है या फिर आपने कोई उस पैसे के बदले उससे कोई सामान लिया है, उसके बाद आप लोग झूठी कंप्लेंट करवा कर वो पैसा वापस करवाना चाहते हो, तो उस केस में वो पैसा आपके अकाउंट में भी नहीं आएगा, फ्रॉस्टर के अकाउंट में भी नहीं आएगा। जो फाइनल डिक्लेरेशन होगा, मतलब फाइनल डिसाइड होगा, उसके बाद ही पैसा आपको वापस मिलेगा। तो तब तक के लिए आपका अकाउंट भी फ्रीज होगा। तो मे बी अगर हो सकता है आपके पास एक ही अकाउंट हो और आप उसी का बैलेंस इस्तेमाल करते हो, और अगर आप कंप्लेंट करवाते हो तो वो अकाउंट भी फ्रीज हो जाएगा, फिर आप उसे यूज़ नहीं कर पाओगे। तो इस वजह से मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके साथ fraud होता है तो उस अकाउंट को मतलब नील कर दो, बैलेंस निकाल दो उसमें से जो भी है, तो वो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगी। तो जो नेक्स्ट question आता है वो आता है शेडो अमाउंट वाला। बहुत से लोगों के पास मैसेज आता है शेडो अमाउंट आपका जनरेट हो चुका है, तो और कई लोगों का अकाउंट भी फ्रीज हो जाता है, जो कि मैंने ऑलरेडी बता दिया है क्यों होता है। अब शेडो अमाउंट वाला जो केस आता है उस केस में क्या होता है कि जो आपकी कंप्लेंट पे बैंक सामने वाला अकाउंट फ्रीज करती है, उस अकाउंट से उतना अमाउंट ले लेती है, बट वो जो अमाउंट होता है वो फ्रॉस्टर यानी कि जो अकाउंट ऑनर रहेगा उसके परमिशन के बिना वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। तो वो पहले उसको लेटर भेजेंगे कि आप बताओ ये जो पैसा लिया है वो किस वजह से लिया गया है, मे भी हो सकता है आपने उसके बदले उससे कोई सामान लिया हो एक्सेट्रा। तो जब तक ये केस सॉल्व नहीं होता तब तक वो पैसा आपको वापस नहीं मिलता है। अब यहाँ पे लास्ट question एक और बात करते हैं जो बहुत से लोगों के माइंड में आता है, एवन कि सबके माइंड में आता है कि हमारे साथ जो fraud हुआ या फिर स्कैम हुआ है तो हमारा जो पैसा हमें कब वापस मिलेगा, कितने दिनों में वापस मिलेगा। तो इसके लिए अभी तक कोई भी टाइम नहीं है। आपने एक मेरी वीडियो देखी होगी जहाँ पे मैंने प्रूफ दिखाए थे, कई लोगों को चौबीस घंटे मिल गया, वन वीक में मिला, एक मंथ में मिला, या फिर थ्री मंथ सिक्स मंथ, मतलब टाइम लग जाता है। अब कई लोगों का जो होता है वो काफ़ी काफ़ी टाइम तक नहीं मिलता, उसके पीछे का रीज़न भी मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि वहाँ पे कंप्लेंट गलत होती है। अब यहाँ पे मेरे पास एक पर्सन का मैसेज आया था, उनका जो कंप्लेंट था वो जुलाई 2022 में था। जब मैंने उस कंप्लेंट को ओपन किया तो उस कंप्लेंट में क्या लिखा हुआ था कि सर मेरे साथ fraud हो गया, प्लीज़ मेरा पैसा वापस करवाइए हमारे अकाउंट में। और वो तब से वेट कर रहा था उसका पैसा वापस मिलेगा। बट आपको मैं बता दूँ वहाँ पे कोई भी अकाउंट नंबर नहीं था, कोई भी मोबाइल नंबर नहीं था, कोई भी ट्रांजेक्शन आईडी कितनी अमाउंट का हुआ या फिर फ्रॉस्टर का अकाउंट नंबर, खुद का अकाउंट नंबर। तो इस तरीके का अगर आप कोई भी डिटेल नहीं डालोगे, आप सिंपल वहाँ पे लिख के डाल रहे हो कि हमारे साथ fraud हो गया, प्लीज़ पैसा वापस कीजिए, तो उन्हें कोई ड्रीम नहीं आ रहा है कि आप कौन हो, कहाँ रहते हो और आपका अकाउंट नंबर क्या, आपने किस तारीख को कितने बजे पैसा ट्रांसफ़र किया, उन्हें कुछ भी नहीं पता है। तो वो कंप्लेंट उसी तरीके से पेंडिंग पड़ी रहेगी, उस पर कोई भी एक्शन नहीं होगा। और इतने टाइम तो मतलब सिक्स मंथ या एट मंथ तक तो जो फ्रॉस्टर होता है वो पैसा हजम कर चुका होता है, सिंपल सी बात है।
ठीक है। और कुछ ऐसे भी केसेस होते हैं कि जहाँ पे मतलब पैसा सही तरीके से वापस आया था। तो इसमें अभी तक कोई भी टाइम नहीं है। मैंने जो अपने केसेस देखे हैं, मतलब जो मेरे पास सब्सक्राइबर मैसेज करते हैं तो वहाँ पे हम लोग ट्राई करते हैं कि मोस्टली जो पैसा उनका वापस करवाया जा सके। तो बस यही था आज की वीडियो में। अगर आपके साथ Cyber Fraud या ऑनलाइन स्कैम हुआ है तो आप लोगों को मैं यही बोलना चाहूँगा कि प्लीज़ ट्राई ज़रूर किया करो, जो अथॉरिटीज़ होनी है उन्हें अप्रोच किया करो और अपने कंप्लेंट पे time to time follow up लिया करो। अगर आप सही तरीके से कोशिश करोगे तो आपके जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल जाएंगे। तो कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, इस वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ जिनके साथ Cyber Fraud या फिर स्कैम हुआ है। और बहुत से लोग बोलते हैं कि आप इंस्टाग्राम पे रिप्लाई नहीं करते हो, कमेंट्स नहीं चेक करते हो। देखो यार, कमेंट्स मैं हर एक चेक करता हूँ। अगर मुझे लगता है कि हाँ इसका रिप्लाई नहीं मिला तो फिर वहाँ पे मैं दे देता हूँ, अदरवाइज़ question सभी सेम होते हैं तो उस वजह से मैं रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ। दूसरी बात ये रहती है इंस्टाग्राम वाली, तो वहाँ पर क्या हो रहा है ना कि अभी बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं, इस वजह से मैं सभी का नहीं देख पा रहा हूँ। बहुत सारे मैसेज को मैं देख के रिप्लाई करता हूँ। एवं यहाँ पे एक दिक्कत सबसे बड़ी क्या होती है ना कि जो ये आजकल के बच्चे हैं इन्होंने पबजी या फ्री फायर की आईडीज़ खरीदना शुरू किया और वहाँ पे उनके साथ स्कैम होता है। सौ दो सौ रुपये के लिए पूरा दिन वो लोग कॉल करते ही रहते हैं। इस वजह से मुझे मतलब नोटिफिकेशन जो है वो बंद करनी पड़ती है, इस वजह से मैं सबके मैसेज नहीं देख पाता हूँ। तो जब भी मेरे पास टाइम होता है, एवन कि मैं रात को भी देखता हूँ। अभी जो मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ अभी रात के दो बज रहे हैं, तो फिर अभी मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ और अभी भी मैं कई लोगों के मैसेज के रिप्लाई करूँगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।